नमस्कार दोस्तों, आपका मंत्रो की दुनिया में हालदिक स्वागत है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि हाथो पर आप मंत्रो का जाब कैसे कर सकतے हैं यदि जो साधगण या जो ऐसे सामने जाब करते हैं, वह सोच रहे हैं कि हमारे पास माला नहीं है, तो हम जाब कैसे करेंगे, तो आपको मैं बता देता हूँ, हमारा जो सीधा हाथ रहता है, हमारा जो दाया हाथ रहता है, राइट हैंड, उससे हम जाब करते हैं, कैसे करते है सबसे पहले आपको उगलियों के नाम पता रहा चाहिए इसका नाम तरजनी होता यह मद्धेमा यह अनामी का और यह कनिस्टी का इसको अंगुस्ट्य बोलते हैं हम अनामी का जो उगली है उसके मद्धे फीरें से गिंती चालूह करते हैं तो यह मारी तरजनितें है उप्पर तक किससा जा थे देखिए मैंसे आपको करकर कि बता जिता हूं कि यह हमारी याणामीका उंगली हमको क्वेशा भी मंत्र का जाब करना मान लेजिये हम कर रहे हो तो दो दो तीन चार CR fairness छे साथ आट नो दस इस प्रकार से आपको जाना है तो दस यहां पर आजेंगे फिर ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा अठ्रा उन्नीस बीस ठीके 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 यहां तक आजेंगे फिए 40, 50, 18, 70, 80, 90, ये 100, जैसे आप यहाँ पर 100 आएंगे तो आपको फिर यहाँ पर से नहीं गिनना है, एक यहाँ से गिनना, जो 100 हो गया हमारा, तो हमारा 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107 और 108, यहाँ तक हमारी गिंती आईगी 108 की, एक और बार में पता देता हूँ, जैसे आपके यहाँ तक 100 हो जाएंगे, तो आपको यहाँ वापिस यहाँ से 101 नहीं गिनना है, जिसे हो गए 100, यहाँ से 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107 और 108, यह होने के बाद वापिस हमको और माला करने ही, तो वापिस आप यहीं पर से शालू हो जाए नहीं पर से शुरू कर दीजिए, और आपको याद कैसे रहा कि हमारे कितनी माला हो गई, क्या हो गया, क्या नहीं हुआ, तो आपके पास आप चलने की डाल से भी आप रख सकते हैं, 108 गिनकर, तो आपको यह पता चल जाएगा कि हाँ, आपके जो है वो माला हो गई, या दो, तीन इस प्रकार से आप गिनती भी कर सकते हैं, तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा, दूसरी वीडियो पर हम आएंगे और चर्चा करेंगी कि हमको करन्यास कैसे करते हैं, करन्यास भोती सरलर विदी से मैं आपको बताऊंगा, उसके बाद रदेन्यास अंद् वा भी हम सीखेंगे